नवरात्रा की आप सभी को हार देख सुब काम नाए गाइस तो गाइस सुबह की बच्चुके यह साथ और हमारी गूड मॉर्निंग हो चुगी है और गुड मॉर्निंग के साथ चाय नहीं आई है और वागी के यह दिव्यार और उसकी मम्मी शवनम पता नहीं बहार जाने क्य कर दो भी जगा हूं सोके तो वाई साथ बज़े जगता हूं वैसे और दिन पहले जग जाता था लेकिन आज पहले नीन खुल गई थी फिर वाद मैं फिर से सो गया था guys तो guys मैं जग के इनको देख लेता हूं यह क्या कर रहे हैं चाय तो आई नहीं अभी तक हो guys चाय बन रही है तो guys यह देखिए इंडक्शन पर चाय बनाती है इंडक्शन पर इंडक्शन बढ़िया सुविधा देता इसमें डरने की कोई बात नहीं है बिजली से जटका लगने का भी कोई वो नहीं है तो guys इसने चाय बना ली चाय बना रही है अभी दिब्या के लिए दूद रख दि इसका मतलत दिद्धा भी जग जग जुकी है और ये हमारे खेतों की फसल है हमारे खेतों की गाइज तो guys यह देखो यह खुष्भू लेती ए जब भी से गुलाव की पोदे आते हुंको पूल आते है उनको तोड देती है गाइज यह इसको देखो इस पौदे किया अहलत कर रखे हैं और यह मेरा बड़ा ही सांदार पौदा मुझे लग रहा है अच्छा प्रोग्रेस किया इसने इसमें भी फूल आये थे लेकिन जड़गे तो पानी देने के लाइक तो सिर्फ तीन ही पौदे हैं वाकी में तो सब में पानी है और गाइस यह देखी गुलाब का फूल बड़ा ही सांदार है और यह इधर जूने का लुट उठा रही है और अनुती एडो के लिए पानी की जिवस्ता करती हुई पेड लगगा तो बेटा एक जगे में डालो यार दिवा वो खड़ा हो जायागा ना वहां पर मिट्टी छे डालो सभी मडालो अरे पानी खूब है बहुत सारा तो गाइस ये पेडो की रक्सा यह भी करती है यहां पर पडिया बडिया नीचे से नीचे से हां सावास सावास तो पेडो के लिए पानी ये भी देती पानी देने की फूल बेवस्ता है और गुलाब का तो गाइज प्रकृति की रक्षा करना हमारा सभी का दायत बनता है और यह हमारी बेटी प्रकृति की रक्षा के लिए उसमें खूब भरकूर पानी दे रही है इस दिवत्या की मेहनत है कि आज एक गुलाब का फूल खिला है आप पर बड़ा ही सांदार है यह देखिया आप बहुत ही सांदार पेड़ पौधे बहुत अच्छा लगता गाइज जब परकृति आपको समेटे हुए हो कैसा लग रहा है विटा पानी देके मजा आता है आप को कि मैं है कि आता नीचे से देते ना क्यों नीचे से देते हैं पानीा आ आप टो उपर से देर हो नीचे इस ने पानी देलिया है गाई को बहुत अच्छा कारिया करती है यह देखे contour पानी पानी आज आपको इधर का गुड मॉर्निंग दिखा देता हूं किस फिरकार से हम यहां का मौसम सुबह सुबह बहता है गाहां में लोग वाग फसल को काट निकलिये जाते हैं और हमारे हैं तो ऐसा माहल है कि बहुत तेज गर्मी पड़ती है और गाइस पिसले दो तीन दिनों से इतना ठक चुका हूं मैं कि जिसकी कोई हद नहीं इतना सारा काम बरक्लोड मेरे पर हैं बहुत ज्यादा है जिसकी वज़े से मेरी कमर अभी तक सीधी नहीं हुई है गाइस बहुत काम करना पढ़ रहा मुझे ओफिस में ओ गाइस यह इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद अभी नंदन शुक्रिया तबाई चाय पी लेते हैं उसके बाद आज बहुत ज्यादा काम है मुझे आज मैं बिलकुल दो तीन दिन से तो ठकी रहा हूं लेकिन आज और है देखते हैं आफिस में क्या होता है पीलो अपना हूं हां तो जूला जूलती तो है वेटा लेकिंग दूद पीलो फिर इसकूल लिए रेडी होना है न आपको क्यों क्यों नहीं जाना इसकूल जखाम हो जाएगी दवाई रखिये वेटा अपने पास पूरी फिनिश नी हुई अभी रखिये मेरे पाव लियाओंगा मैं तू तो चल तैयार होके इसकूल जाना है दूद पीले जल्दी से तो आपके सरीर में ताकत आएगी ना दूद पीने से तो आजाओ तो आजाओ जल्दी से साकत वाले बनके दिखाओ मैं जाओ अआओ आओ सभास सभास मेरा बेटा समझ दार है मेरा बेटा तो यह दूद है ना आपका यह तो चाइप प्षैल गी थी दूद उठालो अपना अ दूद ले लो वेटा यह लो दोद को को है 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 चाय डालू इसमें क्यों है यार दिवा ऐसे पीले ना बिटा है दूध पीते हैं चोटे बच्चे चाय नहीं पीते है आप मौशन तो अच्छा है थे रेगिस्तान में मौसम अच्छा है रहता सुगे का साम का सुरा जगने का डलने का बहुत ही प्लीजन्ट बहुत ही स्वाब नमौसम रहता है और यह इसको दूद दे दिया लेकिन यह नहीं पीरी गुस्टा हो गई गुस्टा मत हो यह गुस्टा मैं डाल दू तो गाइज इसको डालनी पड़ेगी यह लो लो अब डाल दी ना कोई ब दूद में डाल दी चाय उसके बार यह पीएगी ऐसे नहीं पीने वाली है अब सही है अब पीलो अठाके अब पीलो अठाके जाएगी जमें जूला जूलूंगी ओ बेटा आपके मूच आ गई तो गाइज दिवागे दूद पीते मूच आच पीए बेटा मूच आगई हाँ हां हाँ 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 है जूद पीने से हिए आपके बाले हाँ हाँ यसने मिटा दिये है मूच अमेटा दूद पीए अ इसनों नह्किए का अप मरimas पी निया हिके और मूच बिलोम पीरेच आएग और दोनों छाय दूद पीर ना दोखे फिर पिर कहा जाएंगे बेटी जाएगी स्कूल और पापा जाएंगे आफिस और आप दूद ले लेवनेने जाएंगे आप दूद लेने आप पो छोड़ते हुगे दूद ले आएंगे है ना? ओके यह बन किया मूँच है बन किया मूँच? गाई जिसके मूँच होन गया है किया मुच्छ होन दूद भाएंगे आज गेट पर आवाज किसके आरिया है और भार वाई भार आवाज कुछ वाईज भार आवाज कुछ भाव बाव भाव बाव कुछ देवता भुले कच्रा किदर से लोगे यहां से क्यों नों लेते गाय निखा गाय निखाती इदर मच्चर आते हैं हमारे मच्चर आते हैं इदर दोब काड़ दी क्या अरे बहुत बड़ी या ले लो तो ले लो है न तो गायज हमारे यह पौदे हैं में फूल आने लग गए हैं आपको बता देता हूँ बहुत महनत करने के बाद रेगिस्तान में मैंने फूल लगाने की कौसिस की है रह वो सकसेज भी रहा है पूली है न यहारे न बिटा ओ यह किते सारे फूली फूल आ रहे हैं देखो यह देखिए यहां फूली फूल अनार बगएरा अमरूदक बगएरा के पेड़ मैंने बहुत लगा रखे हैं ऐसे तो चलो बिटा अंदर सी चलो अंदर ही पीते हैं गाइज मैंने बानी देया है टाकल तेखिये गाइज मेरी बैटी कह रहे है कि गाइज इसमे उनने पानी दिया था कल और यह प्रीज दी दें के पॉच्य करनाईंगे हम और यह में इंसल टूती होई है यह इसकी बोटल टूती हुई है वैंक भी दोप सी मोट लाइं करने देता है मिल को अच्छा और कुछ? और कुछ वो में बापा के एलमेट है अथा, ये हैलमेट है? हाँ और? और काड़ी जे शिटो हुआ है ये गाड़ी का क्या है? ये गाड़ी का देखवे का सीशा है न? हैंशी जापिता है... ऑर झारी, सबस्दारी, नह थाप्ता है... और क्मीरा जिया... हैंशी जालके... सबस्दाओे... ऑर... झालके... मैं तरकाव... हुँ हुँ है तो गाइज यह आपको दिखा रही है आज सब कुछ यह बता रही है और वेटा कुछ बता ना अच्छा इसकी चुन्नी है गाइज अपर तो यह रसी है वेटी तूट गई थी आप गिर गई थी ना इस पर जूले पर यह तो यह वाले से तो ऻक्ति है बन्दूस से खेलती है जिसके बहुत पसंद है यह जाते हुस्? तो गाइज यह बंदुक लेकर सोती है तो गाइज अब हम हो जाते हैं रेडी दोनों फिर अलग-अलग दिसाव में जाएंगे दोनों है विटा तूद्ध पीके अब तयार हो जाते हैं ना तो गूने चलेंगे तयार हो चुके हैं दोनों इदिबा को स्कूल छोड़के जाओंगा फिर में आफिचला जाओंगा तो मेरे विटी स्कूल में जाएगी तो गाइज से बाइ कर दो तो गाइज चालाक लड़की चलते स्कूल ना ठीक गाइज बस आपना प्यार इस प्रकार से बरकरार रखिएगा मातरानी आप पर आशिरवाद वरसाएगी तन्यवाद